Bped सीईटी परीक्षा में राज्य स्तर पर मिलने वाले क्रीड़ा पुरस्कार और केंद्र स्तर पर मिलने वाले क्रीड़ा पुरस्कार से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। आज के video में हम इन सभी क्रीड़ा पुरस्कार से संबंधित जानकारी प्राप्त करने वाले। तो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Total Physical Education। जो छात्र अभी अभी इस चैनल पे नए आए हैं उनसे मेरा अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और हो सके तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों, मुझसे सीधा जुड़ने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम की आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं। Bped सीईटी और एमपीएड सीईटी से संबंधित कोई भी प्रश्न वहाँ पे आप मुझसे सीधा पूछ सकते हैं। आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देने का पूरा प्रयास वहाँ पे किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जानकारी की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले देखेंगे स्टेट लेवल अवार्ड्स, राज्य स्तर पर दिए जाने वाले खेल पुरस्कार। इससे संबंधित अभी हम पूरी जानकारी देखने वाले हैं। पहला पुरस्कार है शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा जीवन गौरव पुरस्कार। महाराष्ट्र राज्य के 60 वर्ष आयु अथवा उससे ज़्यादा आयु के प्रशिक्षक, मार्गदर्शक तथा राज्य के क्रीड़ा क्षेत्र में अविरत योगदान देने वाले व्यक्ति को यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत सन 2001-2 से की गई थी। दोस्तों, सीईटी की परीक्षा में इस प्रकार से प्रश्न पूछेंगे आपको कि शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा जीवन गौरव पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी, या फिर शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा जीवन गौरव पुरस्कार किस कैटेगरी को अर्थात किसे दिया जाता है, अर्थात प्रशिक्षक, मार्गदर्शक, ये इस प्रकार से आपको वहाँ पे आंसर देना है। पुरस्कार का स्वरूप देखते हैं। पुरस्कार का स्वरूप इस प्रकार से है: स्मृति चिन्ह, प्रमाण पत्र अर्थात सम्मान पत्र, 3 लाख रुपए नकद राशि, ब्लेजर। इससे संबंधित आपको इस प्रकार से प्रश्न पूछेंगे, शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा जीवन गौरव पुरस्कार की राशि क्या है, तो आपको 3 लाख रुपए बताना है। नेक्स्ट है शिव छत्रपति उत्कृष्ट क्रीड़ा मार्गदर्शक पुरस्कार। राज्य, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को तैयार करने वाले पुरुष प्रशिक्षकों को इस पुरस्कार से नवाजा जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1988-89 से की गई थी। इससे पूर्व इस पुरस्कार को दादोजी कोंडदेव पुरस्कार इस नाम से जाना जाता था। पुरस्कार का स्वरूप इस प्रकार से है: स्मृति चिन्ह, सम्मान पत्र अर्थात प्रमाण पत्र, 3 लाख रुपए नकद राशि और ब्लेजर, ये पुरस्कार का स्वरूप है। थर्ड है जीजा माता उत्कृष्ट क्रीड़ा मार्गदर्शक पुरस्कार। यह पुरस्कार राज्य, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को तैयार करने वाले राज्य के महिला प्रशिक्षक को दिया जाता है। दोस्तों, गौर से यहाँ पे देखना है आपको, जीजा माता उत्कृष्ट क्रीड़ा मार्गदर्शक पुरस्कार यह महिला प्रशिक्षक को दिया जाता है राज्य स्तर पर। स्वरूप देखते हैं पुरस्कार का, स्मृति चिन्ह, प्रमाण पत्र, यहाँ पे भी 3 लाख रुपए नकद राशि दी जाती है और ब्लेजर दिया जाता है। तो इस प्रकार का स्वरूप महत्वपूर्ण ये महिला मार्गदर्शक को अर्थात प्रशिक्षक को दिया जाता है। चौथा पुरस्कार है शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा पुरस्कार।
राज्य, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले महाराष्ट्र राज्य के खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1969-70 इस वर्ष से की गई थी। शिव छत्रपति राज्य क्रीड़ा पुरस्कार सबसे इंपॉर्टेंट पुरस्कार है दोस्तों, इससे संबंधित प्रश्न आने की संभावना है। तो ये पुरस्कार की शुरुआत 1969-70 से की गई थी। इस क्रीड़ा पुरस्कार का स्वरूप इस प्रकार से है: स्मृति चिन्ह, प्रमाण पत्र, तीन लाख रुपए नकद राशि और ब्लेजर। यह पुरस्कार का स्वरूप है। सबसे इंपॉर्टेंट पुरस्कार है दोस्तों, इससे संबंधित प्रश्न आ सकता है, इसकी तैयारी अच्छी से करके रखिए। नेक्स्ट है एकलव्य राज्य क्रीड़ा पुरस्कार। अधिनियम 1995 की परिभाषा के अनुसार दिव्यांग व्यक्ति को, देखिए यहाँ पे दिव्यांग व्यक्ति को ये दिया जाने वाला पुरस्कार है, समान अवसर प्रदान करने की दृष्टि से राज्य तथा राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले दिव्यांग खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया जाता है। अब इस पुरस्कार का स्वरूप क्या है, ये पुरस्कार का स्वरूप अभी हम देखते हैं। पुरस्कार का स्वरूप स्मृति चिन्ह, प्रमाण पत्र, एक लाख रुपए नकद राशि और ब्लेजर। इस प्रकार से एकलव्य राज्य क्रीड़ा पुरस्कार का स्वरूप है। अब हम बढ़ते हैं सेंट्रल लेवल अवार्ड्स, अर्थात केंद्र स्तर पर दिए जाने वाले क्रीड़ा पुरस्कार। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से उत्कृष्ट खिलाड़ियों को कौन से पुरस्कार दिए जाते हैं उससे संबंधित जानकारी भी हम देखते हैं। दोस्तों सबसे पहला अवार्ड है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया जाता है। भारत में खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला यह सर्वोच्च पुरस्कार है। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस पुरस्कार की शुरुआत ईस्वी सन 1991-92 से हुई थी। पहले इस पुरस्कार को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इस नाम से जाना जाता था। ये सबसे इंपॉर्टेंट पुरस्कार है दोस्तों। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1991-92। ये, अ, यहाँ पे पूछ सकते क्वेश्चन, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए। स्वरूप इस प्रकार से, इस प्रकार के स्वरूप के अंतर्गत मेडल, सम्मान पत्र, 25 लाख रुपए नकद राशि और ब्लेजर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है नकद राशि। प्राइज मनी कितना मिलता है तो 25 लाख रुपए यहाँ पे प्राइज मनी मिलता है। दूसरा है पुरस्कार दोस्तों अर्जुन पुरस्कार, केंद्र स्तर पर मिलने वाला अर्जुन पुरस्कार। राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोच्च प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया जाता है। महान धनुर्धर अर्जुन की स्मृति में यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1961 से हुई थी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ध्यान क्या रखनी है इस पुरस्कार की, अर्थात अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई थी तो 1961 से हुई थी। ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ ध्यान में रखनी है। अब इस पुरस्कार का स्वरूप क्या है, प्राइज मनी कितना है, देखते हैं। इस पुरस्कार का स्वरूप है दोस्तों अर्जुन की प्रतिमा, अर्जुन का स्टैचू वाली प्रतिमा यहाँ पे मिलती है, सम्मान पत्र मिलता है, 15 लाख रुपए नकद राशि मेडल और ब्लेजर। अब यहाँ पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी ध्यान में रखनी है, पुरस्कार के स्वरूप में यहाँ पे प्राइज मनी कितना होता है अर्जुन पुरस्कार में, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि 15 लाख रुपए नकद राशि आप यहाँ पे अर्जुन पुरस्कार के प्राइज मनी में दी जाती है। नेक्स्ट है द्रोणाचार्य पुरस्कार। गुरु शिष्य की परंपरा को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को तैयार करने वाले गुरु अर्थात प्रशिक्षक को यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1985 में की गई थी। क्या ध्यान में रखना है दोस्तों यहाँ पे, गुरु शिष्य की परंपरा को ध्यान में रखते हुए गुरुओं को दिया जाने वाला पुरस्कार, ठीक है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1985 में की गई थी। आपको क्वेश्चन इस प्रकार से पूछेंगे, द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई थी और यह पुरस्कार किसे दिया जाता है, तो प्रशिक्षक को दिया जाता है। अब स्वरूप देखते हैं इसका, पुरस्कार का स्वरूप गुरु गुरु द्रोणाचार्य की प्रतिमा दी जाती है, सम्मान पत्र, 10 लाख रुपए नकद राशि, मेडल और ब्लेजर, ये स्वरूप है इसका। अगला अवार्ड है हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद, इनके नाम से यह पुरस्कार दिया जाता है। खेल के क्षेत्र में जीवन भर अपना बहुमूल्य योगदान देने वाले व्यक्ति को यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत सन 2002 से हुई थी। तो यहाँ पे आपको क्या ध्यान में रखना है, इस पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी और यह पुरस्कार किसे दिया जाए, तो जीवन भर अपना बहुमूल्य योगदान देने वाले, खेल के क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान देने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। ध्यानचंद जीवन गौरव पुरस्कार के अंतर्गत प्राइज मनी क्या होता है, स्मृति चिन्ह, सम्मान पत्र, 10 लाख रुपए नकद राशि और ब्लेजर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे प्राइज मनी आपको ध्यान में रखनी है। तो कितना प्राइज मनी मिलता है यहाँ पे, 10 लाख रुपए नकद, ये प्राइज मनी ध्यानचंद जीवन गौरव पुरस्कार के अंतर्गत मिलता है। तो इस प्रकार से आज के video में हमने स्टेट लेवल अवार्ड्स और सेंट्रल लेवल अवार्ड्स अर्थात राज्य स्तर पर मिलने वाले पुरस्कार और केंद्र स्तर पर मिलने वाले क्रीड़ा पुरस्कार से संबंधित संपूर्ण जानकारी देखी है। अगले video में हम पुरस्कार से संबंधित अर्थात अवार्ड से संबंधित एमसीक्यूज अगले video में हम देखने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आज का video आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले video में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।